नमस्कार, मैं डॉक्टर रशीद एमद, काडियोलोजिस मनिपाल होस्पिटल जैपूर आज हम बात करेंगे सर्दियों में हार्ट के पेशिंट्स को क्या साउधानियां बरतने हैं इस्पैसली सीनियर सेटीजन्स को जैसा कि सब लोग जानते हैं सर्दियों के मौसल में हार्ट संबनित बेमारियां बढ़ जाती है जैसे कि हार्ट अटैक, especially early morning में ब्लड पेशर बढ़ जाता है और जिन पेशिंट को हार्ट फेलियो रहता है उनको hospital में भरती होने की संभावना बढ़ जाती है क्योंकि सर्दियों में जो chest infection है वो भी बढ़ जाते हैं इसलिए सर्दियों में heart के patient को विशेश सावधाने रखनी है जैसे कि आप अपने morning walk के लिए निकलते हैं jogging के लिए किसी exercise के लिए निकलते हैं तो आप जब निकलें तो थोड़ा सा मौसम खुला हुआ हूँ और धूप निकली हुई हूँ बहुत ज़्यादा सुभेट ठंड में ना निकलें जब भी बाहर निकलें तो पूरे कपड़े पहन कर निकलें ठंडे वानी अगरा से बचें और जिनको सिम्टम्स होते हैं जैसे सीने में भारी पंज, जलन, गुटन जैसा हो रहा है तो उनको सर्दी समझ कर इक्नोड ना करें तुरंथ अपने डॉक्टर को इकंसर्ट करें कई बार ये सिम्टम्स हार्ट अटेक के होते हैं और जो ब्लड जिन लोगों का हार्ट संबंदी बिमारियां हैं जैसे ब्लड पैशर या हार्ट एक वगरा के जो दरीज हैं उनको अपना रेगुलर चेक अप कराना चाहिए अपनी मेडिसिंस को रेगुलर लेना चाहिए और खाने पीने का ध्यान रखना चाहिए सर्दियों में इस्पैस्टि लोग तली हुई चीजें और नमक का सेवन जादा करते हैं तो आप नमक का सेवन और तली हुई चीजों का सेवन कम करें और हेल्दी डाइट लें जैसे की फ्रूट्स, वेजिटेबल, सलाथ और जो भी आप अपने एक्सरसाइज बगरा वाफ करते हैं वो उसके लिए आप खुला अपने मौसमों उसमें ही निकलें और जो निकलें प्रॉपर अपने कपड़े पहन कर बाहर निकलें तो भी ठंड में यह जीजों से तक्रीश बढ़ सकते हैं your heart requires more care during winter, so take care, stay safe, stay healthy